छुट्टियां मतलब बच्चों के लिए play time, TVtime, fulltime मस्ती। हमारे लिए थोड़ा difficult हो जाता है कि बच्चों को दिन भर आपको संभालना है इस तरह से कि वो बहुत टीवी और मोबाइल ना देखें। दिक्कत वहाँ आती है कि बाहर धूप है, फिज़िकल एक्टिविटी कम हो जाती है, चार दिन के बाद बच्चे बोर होने लग जाते हैं। टैब और टीवी लंबे समय तक दिया तो आई और ब्रेन दोनों अफेक्ट होते हैं। कुछ अमेजिंग से आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ जो आपको इन छुट्टियों में काफ़ी हद तक मदद करेंगे। पहला, हमारे घर में कोई ना कोई गेम और Toys तो ज़रूर होते हैं, तो आप उनको सबको रेडी रख लीजिए। मतलब ऐसा होता है ना कि स्कूल जा रहे हैं तो गेम रखे हैं, डस्ट पड़ गई है या फिर उनका कुछ पार्ट नहीं मिल रहा है, तो सारी चीज़ें आप तैयार कर लीजिए। बच्चे एक गेम को चार दिन से ज़्यादा नहीं खेल सकते, बोर हो जाएंगे, ये आप मेंटली ब्रेन में फिट कर लीजिए। तो हर गेम उनको चेंज कर करके देखिए। जो हम पहले से गेम खेलते आए हैं, सांप सीढ़ी, लूडो, बिजनेस, मोनोपोली और कैरम, रैकेट, क्रिकेट और ना जाने क्या क्या, इन ये सारे गेम तो हमारे यहाँ होते ही हैं। क्यों ना इस बार कुछ नया ट्राई कीजिए। बहुत सारे ऐसे गेम होते हैं जो हमें गिफ्ट में मिल जाते हैं या कोई हमें दे देता है या कुछ हम नए खुद ही खरीद के लाए, तो उनको सीखने की कोशिश कीजिए। जैसे इस बार ये मार्बल ट्रे का गेम मैं सीखने वाली हूँ और आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। जो गेम आपके पास ऑलरेडी हैं उनका कुछ मॉडिफाइड वर्जन इन्वेंट कीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पास टेबल टेनिस और रैकेट है तो वो एक दूसरे की तरफ जो हम शटल हिट करते हैं उसके बजाय आप टक टक वाला गेम खेल सकते हैं। मतलब बॉल रख के रैकेट पे हिट कीजिए, कौन ज़्यादा देर तक उसको एयर में रख पाएगा। अगर हम ये सब नहीं करेंगे तो बच्चा एक ही काम करेगा कि टैब और मोबाइल पे गेम खेलना शुरू कर देगा या शॉर्ट्स या वीडियो देखना। मैंने एक बार कहीं पढ़ा था कि यूट्यूब में इतने वीडियोज़ हैं कि अगर कोई एक आदमी एक हज़ार साल तक देखे तो भी वो ख़त्म नहीं होगा। समर वैकेशन में हम दादा दादी नाना नानी के घर तो बच्चों को ले जाते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि किसी और रिलेटिव के यहाँ चले गए, but most of the time हमारे बहुत सारे रिलेटिव इग्नोर हो जाते हैं। जब हम किसी शादी ब्याह में मिलते हैं तो बच्चे उनको पहचान भी नहीं पाते कि ये है कौन। इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए मैंने एक हैबिट शुरू की है कि मैं वीक में दो दिन किसी ना किसी एक रिलेटिव को वीडियो कॉल करवाती हूँ अपने बेटे से। इसी बहाने वो अपने कज़न, चाचा चाची के बेटे बेटी से बात कर लेता है, उनसे टच में रहता है, एक दूसरे से बातें शेयर करती हैं। इसी बहाने उनकी जो है ना बॉन्डिंग बड़ी स्ट्रांग होती है। अब ये पॉसिबल नहीं है कि उनसे हर बार मिल पाएँ, वो कहीं और रहते हैं, हम कहीं और। तो ये एक तरीका है उनके साथ जुड़े रहने का।
हम और आप इस तरह से काम में बिजी हो जाते हैं कि हर रिलेटिव को हम कॉल नहीं कर पाते। बच्चों में अगर हम ये हैबिट डेवलप करेंगे तो इसी बहाने एटलीस्ट हम उनसे बात कर पाएंगे, हम उनसे जुड़ पाएंगे। आपको ये आइडिया कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपके पास कोई इससे और अच्छा आइडिया है तो I will love to hear that. जैसा कि हम सभी जानते हैं, किसी भी एक टॉय से बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा चार या पाँच दिन खेल सकता है, उसके बाद वो बोर हो जाता है। डेली एक नया टॉय खरीद पाना किसी के लिए भी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो उसका इलाज है कि हम खुद ना क्यों कुछ नया गेम इन्वेंट करें, कुछ नए टॉयज़ बनाएं। फॉर एग्जाम्पल, ये हनी की बॉटल्स हैं, ये इस तरह से हैं कि लुढ़क जाती हैं और ये बॉल आपको कहीं भी हर घर में मिल जाएगी। तो गेम ये है कि आप इन बॉटल्स को इस तरह से अरेंज कीजिए जैसे कि बॉलिंग होती है ना, जब हम मॉल में जाते हैं खेलते हैं, वैसा कुछ एक पैटर्न बना लीजिए और इस बॉल को आप यूज़ कर सकते हैं इन बॉटल्स को गिराने के लिए। गेम कैसा हो सकता है कि जितनी बॉटल गिरेंगी उतने पॉइंट्स आपके। आप और आप बच्चा एक साथ खेल सकते हैं या इवन उनके पप्पा को भी, मतलब अपने पतिदेव को इंक्लूड कर सकते हैं। एक और पॉइंट ऐड कर सकते हैं कि अगर बॉल रिवर्स में हिट हुई और बॉटल गिरी तो एक्स्ट्रा पॉइंट। अब क्योंकि ये चीज़ें ऐसी हैं कि कहीं भी रखेंगे तो ऐसा लगेगा कि घर मैसी है, तो इनको स्टोर करके ज़रूर अच्छी जगह रखें, ऐसा कि बच्चा खुद ही निकाल के रख सके। एवरी टाइम यूज़ के बाद वो उन्हें वापस रखेंगे। इसी बहाने हम उनको टाइडीनेस और ऑर्गेनाइजेशन खेल-खेल में सिखा सकते हैं। हम पूजा के लिए जनरली मैच स्टिक यूज़ करते हैं, गैस के लिए तो शायद लाइटर यूज़ कर लें। तो ये जो बॉक्सेस हैं इनको मैं कलेक्ट करके रखती हूँ। इसके बहुत सारे गेम हो सकते हैं। आप इनको बिल्डिंग ब्लॉक्स की तरह यूज़ कर सकते हैं अगर बच्चे आपके छोटे हैं, डिफरेंट पैटर्न बना सकते हैं। या फिर अगर बच्चा बड़ा है तो आप इसी को एक दूसरे तरीके से गेम खेल सकते हैं, जिसमें क्या होता है इनको एक पर्टिकुलर पैटर्न में अरेंज किया जाता है सम शेप्स में, और फिर उसके बाद एक को हिट करके पूरे को गिराया जाता है। रूल ये हो सकता है कि आपने कितनी ज़्यादा लेंथ बनाई या कितने ज़्यादा कर्व दिए या फिर कितने ज़्यादा मैच बॉक्सेस गिरे, और आप वैसा पॉइंट क्रिएट कर सकते हैं। गेम बहुत सारे हो सकते हैं घर की ही वेस्ट चीज़ों से, नए टॉय खरीदने से, और फिर उनको फेंकने का जो हमें डर होता है ना कि बच्चा अब नहीं खेल रहा है तो उसको क्या करें, इन सब का ये सबसे अच्छा सब्स्टिट्यूट है। अगर आपके बच्चे बहुत छोटे हैं, तीन साल या उससे और छोटे, तो इस तरह के छिलकों का, पिस्ताचियो नट या मूंगफली के छिलकों का आप यूज़ कर सकते हैं उनको डिफरेंट लेटर सिखाने में, जैसे उनका नाम करने, आ, नाम का इनिशियल लिखने में, या फिर आप हाइड एंड सीक खेल सकते हैं कि आपको ट्वेंटी ट्वेंटी शेल्स मिलेंगे, आपको छुपाने हैं, जो ज़्यादा ढूंढेगा उसको ज़्यादा पॉइंट्स मिले। ऐसे ही एक और गेम है जो आजकल आपको यूट्यूब पे बहुत मिल जाएगा, वो है बॉटल फ्लिपिंग।
हमारे घर में कोल्ड ड्रिंक, पानी की बॉटल और ऐसे ही ना जाने कितने बॉटल्स आती हैं। आप उन बॉटल को फेंकने के बजाय अब बॉटल फ्लिपिंग में यूज़ कर सकते हैं। इससे ये देखा गया है कि बच्चों का ना बैलेंसिंग और कंसंट्रेशन बहुत अच्छा होता है। तो अलग-अलग साइज़ की मैंने बॉटल कलेक्ट की है। अलग-अलग इसमें गेम होते हैं, जैसे कैप ऑन कैप, मतलब एक बॉटल के कैप के ऊपर दूसरे को बैलेंस करना, इस तरह से रोटेट करके। इन बॉटल को जब आप यूज़ करेंगे, मतलब बॉटल फ्लिपिंग में, तो इन बॉटल में हल्का सा, मतलब एक थ्री फोर्थ तक, I think one fourth depend कि कैसी बॉटल है, पानी फिल कर लीजिएगा, तभी वो बैलेंस होगी। सबसे इम्पॉर्टेंट काम, आपको घर में अगर खेलना है इंडोर दोपहर के समय स्पेशली, तो एक जगह ज़रूर होनी चाहिए ऐसी कि जहाँ पर डिस्टर्ब ना हो। हम गेम कब खेलेंगे, या तो सुबह और या फिर शाम टाइम में। उस टाइम में किचन खाली होता है। आपको याद हो अगर, तो यहाँ पे मेरी राइस की टंकियाँ थीं जिसको मैंने बालकनी में ऑर्गेनाइज किया है। यहाँ पे मैं एक चटाई बिछा के टेबल रख के उसी पे कैरम, लूडो, चेस जो भी खेलना होता है हम यहाँ इंजॉय कर सकते हैं। अब इससे ये होता है कि टेबल से आप हाइट देंगे तो कंफर्टेबल रहेंगे। किचन में एक चीज़ और होती है कि यहाँ कूलर नहीं है, पंखा नहीं है, तो ये सामने की जो जगह है यहाँ पे मैं कूलर सेट कर देती हूँ। इससे मेरे ड्राइंग रूम में भी हवा जाती है और इसका डायरेक्शन चेंज कर दो तो किचन तक पहुँचती है, तो वो गर्मी वाला फील नहीं होता। मैं ड्राइंग रूम में खेल का सिस्टम इसलिए नहीं रख सकती क्योंकि यहाँ मेरी क्लासेस चलती हैं। पता चला कि बच्चे को जब खेलना है, मेरे स्टूडेंट्स आ गए तो बीच में उठना पड़ेगा। ये सब ना हो, यही कारण है कि मैंने ये जगह चूज़ की है। बहुत सारे पेरेंट्स से मैंने ये सुना है कि बच्चों से उनकी दूरियाँ बढ़ती जा रही हैं, बच्चे हमसे बात नहीं करते, मोबाइल टैब पे रहते हैं या दोस्तों के साथ। सबसे अच्छा तरीका है उनसे क्लोजनेस बढ़ाने का कि जब वो टीवी देख रहे हैं या फिर गेम खेल रहे हैं तो try to learn those things. उन चीज़ों में आप अपना इंटरेस्ट ढूंढिए। ऑब्वियसली जब आप दोनों में कुछ कॉमन होगा तभी तो आप बात कर पाएंगे। आपका इंटरेस्ट कहीं और है, बच्चे का कोई और है, तो कुछ कॉमन बात ही नहीं रह जाती है करने के लिए कि एक्सेप्ट आज क्या होमवर्क मिला है, आज आपने क्या पढ़ा है, चलो पढ़ लेते हैं, चलो खा लो। इसीलिए मैं मेक श्योर करती हूँ कि मैं बेटे के साथ बैठ के टीवी ज़रूर देखूँ, उसकी पसंद का कार्टून। यही टाइम होता है जब छुट्टियाँ होती हैं कि आप बच्चों को बहुत सारी अलग-अलग चीज़ों में अपने साथ इन्वॉल्व करें। इसी बहाने वो सीखेंगे भी और थोड़े बिजी रहेंगे, कुछ अच्छा सीखेंगे जिसको हम लाइफ स्किल्स बोलते हैं। तो जब मैं खाना बना रही होती हूँ, रोटियाँ सेक रही होती हूँ, तो चटाई बिछाना, थालियाँ लाना, खाना ला के रखना, ये सब मेरा बेटा ही करता है। इस साल जैसा कि मैंने आपको बताया था कुछ वीडियोस पहले कि मैं अपने बेटे को अपना रूम ऑर्गेनाइजेशन सिखा रही हूँ, जिसमें वो अपनी स्टडी टेबल, अपना बेड और अलमीरा ऑर्गेनाइज करेगा।
पता है कि जब शुरू शुरू सीखेगा तो ऑब्वियसली उससे नहीं होगा, तो वो स्टार्ट कर देता है। जितना अच्छा नहीं हो पाता, मतलब कि ठीक से नहीं हुआ है, वो मैं कर देती हूँ। इसी बहाने वो रिस्पॉन्सिबल बन रहा है और कुछ ऐसा सीख रहा है जो उसके लिए ही फ्यूचर में हेल्पफुल रहेगा। ऑर्गेनाइजेशन तो ऐसी चीज़ है जो हर किसी को कहीं ना कहीं बेनिफिट ज़रूर देती है। हाँ, ये अलग बात है कि बच्चे कभी-कभी ना मस्ती में बोलते हैं, अरे यार मम्मा आप कितना काम करवाते हो, but just give a smile and convince him. So अब आते हैं इस सेक्शन में, मेरा ये फेवरेट है। ऐसा होता है कि हमारा किसी से आर्गुमेंट हो गया, दो चार दिन तक वो हमसे नाराज़ है, रूडली बात कर रहा है, लेकिन खुशी की बात ये है कि नाराज़ आपसे वही होता है जो आपके दिल के क्लोज़ होता है। अच्छा तरीका है कि सबसे पहले आप अपने आप को खुश कीजिए, अपने ब्रेन को डाइवर्ट कीजिए। उसके बाद एक ओपन डिस्कशन रखिए आफ्टर सम टाइम कि भाई ये ये सिचुएशन थी, अगर आपको लगता है कि मेरी गलती है तो आप बताइए कि मैं कहाँ गलत हूँ और आपकी ये ये चीज़ें मुझे बुरी लगी। आप ही माफ़ी मांग लीजिए कि चलो भाई ये गलत था तो मुझे माफ़ कर दीजिए, और बस सिचुएशन करेक्ट हो जाएगी। स्टडी से रिलेटेड एक मेरा और चैनल है जिसमें मैं टीचिंग से related, motivation, how to concentrate, ये सारे वीडियोस अपलोड करती हूँ। यहाँ पे मैं नाम दे रही हूँ, साथ ही उस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से उसको रेफ़र कर सकते हैं। इफ़ यू फील कि वो चैनल आपके लिए यूज़फुल है तो आप मुझे वहाँ भी सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि अभी मेरा वहाँ स्ट्रगल फेस चल रहा है, जस्ट मैंने उसको ग्रो करने की कोशिश की है। और टीचिंग के चैनल को ग्रो करने में थोड़ा टाइम भी लगता है, मैं पेशेंस रखे हुई हूँ। एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, मेरे बेटे को ओलंपियाड में नेशनल लेवल पे रैंक मिली है और ये उसकी ट्रॉफ़ी है, मेडल भी आया है, कुछ गिफ्ट्स भी आए हैं। आप उसकी खुशी उसके चेहरे पे देख सकते हैं। वो जब ट्रॉफ़ी खोल रहा था तो मैंने ये रिकॉर्ड कर लिया। मैं चाहती हूँ कि आप सब उसे अपनी ब्लेसिंग्स दें, क्योंकि आपकी वजह से अगर आज मैं खुश हूँ तो डेफिनेटली अगर आप उसको ब्लेसिंग देंगे तो वो भी आगे अपनी सक्सेस मेंटेन कर पाएगा। आंवला कैंडी बनाने के लिए आंवले को मैंने स्टीम पे बॉईल किया है और फिर उसकी कलियां निकाल ली हैं। शुगर में डिप कर दिया है। इतनी शुगर डाली है कि उनके जो ये फलियां हैं ये पूरी डूब जाएं। धीरे धीरे शुगर मेल्ट होगी और आंवला उसमें डूब जाएगा। तीन दिन तक आपको इसको धूप में रखना है और बाद में इसकी कलियां निकाल के एयर ड्राई करना है तीन दिन के लिए। डिटेल वीडियो मैं आगे शेयर करती रहूँगी। Take care, bye bye bye.